वेलकम बैक व्यूअर्स, आप देख रहे हैं CNBC Awaaz पे टक्कर का आज का एडिशन।
मेरा सवाल ये है कि waqf board को लेके पहले भी संशोधन किए जा चुके हैं, लेकिन इस बार जब मोदी सरकार waqf board को लेके संशोधन कर रही है तो आप उसके खिलाफ क्यों बात कर रहे हैं?
जी।
उन्होंने बताया कि भारत सरकार ने 2013 में बड़ा खतरनाक कानून लेकर आई, उसके बाद से कन्वर्जन शुरू हो गया, एक्सटॉर्शन शुरू हो गया, सारी चीजें उसके बाद शुरू हुई। 2014 में मोदी सरकार आ गई, वाह वाह, यानी जितना अवैध कब्जा किया waqf board ने वो मोदी सरकार में किया। क्या कमाल है अश्वनी जी।
उन्नीस सौ पंचानवे के बाद से, उन्नीस सौ पंचानवे के बाद से 2013 में भी अमेंडमेंट हुआ।
आप नहीं नहीं सुन लीजिए, नहीं नहीं आपने 2013 बोला, ऑन रिकॉर्ड बोला आपने, नहीं नहीं हाँ उस अमेंडमेंट में। और दूसरी बात बहन मैं आपको बता रहा हूं, अमेंडमेंट आना कोई बुरी बात नहीं है। अभी शहजाद ने एक बात कही थी, बहुत अच्छी बात कही कि वक्फ प्रॉपर्टीज वो कुछ गुंडों ने कब्जा किया हुआ है और उसका जो पैसा है वो गरीबों तक नहीं जा रहा। मैं मानता हूं कि कुछ कटमुल्लाओं ने कब्जा किया है, एक्सेप्ट करता हूं, लेकिन उसमें अगर तरमीम करना है, उसमें अमेंडमेंट करना है और मुसलमानों की भलाई के लिए अमेंडमेंट करना है, तो उसमें कलेक्टर को क्यों इंक्लूड कर रहे हैं आप?
क्यों?
क्यों नहीं, क्यों कर रहे हैं, क्यों, कौन होता है?
बाकी के लिए कलेक्टर, हिंदू
नहीं सुन लीजिए,
नहीं पर
के लिए
आप सुन
क्यों
मैं जवाब दूं।
लीजिए,
कलेक्टर, जैन
नहीं, क्यों नहीं, क्यों नहीं कलेक्टर
नहीं अब मैं बता रहा हूं,
बौद्ध सिख के लिए, ईसाई भाई
इंक्लूड होना चाहिए?
अगर अगर सुन लीजिए, सुन लीजिए,
सबके लिए कलेक्टर, इनके इनको कलेक्टर नहीं चाहिए।
नहीं पर अगर, अगर, अगर इनकी जमीन पे कोई कब्जा होता है तो कलेक्टर ही तो डिसाइड करेगा ना।
नहीं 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 नहीं,
नहीं, तो आपकी
हाँ,
आप पूरी पूरी, पूरी बात सुन लीजिए, नहीं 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 पूरी बात सुन लीजिए, नहीं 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 पूरी बात
अगर, अगर वक्फ की जमीन पे कलेक्टर कब्जा होगा तो कौन डिसाइड करेगा?
अग्रवाल धर्मशाला, माहेश्वरी धर्मशाला, जैन धर्मशाला, बिरला मंदिर, बिरला धर्मशाला, हिंदुओं की जमीन का डिसाइड वो करेंगे।
सुन लीजिए, नहीं आप, आप बीच में नहीं, अश्वनी जी मैं आपके बीच में नहीं बोला, अश्वनी जी आप मुझे मालूम है, अश्वनी जी मुझे मालूम है कि आप डायलॉग डिलीवरी जानते हैं, नहीं हाँ
मतलब अगर हम एक बार सुनिए, अगर बिरला
दस सेकंड, दस सेकंड, दस
नहीं मैं
दस सेकंड,
सेकंड।
आपके बीच में नहीं बोला, हाँ
मैं, मैं दस सेकंड एग्जांपल दे रहा हूं। अग्रवाल धर्मशाला पे मैं जाके बोलूं मेरे पिताजी ने दान किया हनुमान मंदिर बनाने के लिए, तो मेरा और अग्रवाल जी का धर्म मुकदमा कोर्ट में चलेगा। मैं बिरला मंदिर को जाके बोल दूं ये बिरला मंदिर जहां बना बन रहा है मेरे पिताजी ने हनुमान मंदिर बनाने के लिए बोला है, तो मेरा बिरला जी का मुकदमा कोर्ट में चलेगा। और सादाब जाके, जाके कोई चौहान जाके बोलेगा तो मुकदमा कोर्ट में चलेगा, अगर सादाब जाके बोलेगा तो वक्फ ट्रिब्यूनल में चला जाएगा। ये दिक्कत है।
नहीं, अब इनको एक खूबसूरती बता दूं, शादाब चौहान जाके बोलेगा तो भी वक्फ ट्रिब्यूनल में चलेगा। आपने कहा ना चौहान बोलेगा तो अदालत में चलेगा, कलेक्टर के यहाँ चलेगा, शादाब बोलेगा, शादाब चौहान बोलेगा तो भी वक्फ ट्रिब्यूनल में चलेगा, आप चिंता ना कीजिए। दूसरी बात, टेन सेकंड, वक्फ के इशू पर आपने बहुत अच्छी डायलॉग डिलीवरी की, वहां पूरी दुनिया का एग्जाम्पल दे रहे हैं। आप भारत की बात कीजिए, अगर वाकई में आपको चिंता है कि वक्फ पे गलत संपत्ति है, आप उन पॉइंट्स को रेज करिए कि ये संपत्ति वक्फ की नहीं थी। और मैं चुनौती देता हूं अश्वनी जी आपको, आप नहीं, आप सुन लीजिए, सुन लीजिए, आप देश के बड़े वकील हैं, मैं आपको चुनौती देता हूं कि वक्फ पे खुली पब्लिक डिबेट की मैं आपको चुनौती देता हूं न्यूज एटीन के कार्यक्रम से, बस साबित करके दिखाऊंगा कि वक्फ की संपत्तियों पर किस प्रकार से अवैध कब्जा सरकार के लोगों ने भी किया, दूसरे लोगों ने भी किया, और आपकी मंशा भी यही है कि मुसलमानों की संपत्ति पर आप कब्जा करें, आप पीछे छूट गए, आपका हिस्सा नहीं मिला।
आपको मजहबी ट्रिब्यूनल क्यों चाहिए? अरे संविधान में वक्फ लिखा कहां है, मुझे दिखाओ। संविधान में वक्फ कहां लिखा, दिखाओ, दिखाओ।
संविधान में joint joint Hindu family tax rebate का लिखा है, क्यों?
मैं चैलेंज करता हूं, संविधान में वक्फ कहां लिखा हुआ है आप दिखाओ।
आर्टिकल 14 को वायलेट करता नहीं, आर्टिकल 14 को वायलेट करता नहीं सर, मैं तो कह रहा हूं आर्टि, आर्टि, आर, आर्टिकल फोर, आर्टि, नहीं लगता नहीं, लगता नहीं, आप बताइए, आप बताइए, joint Hindu family tax
मैं तो कह रहा हूं चैलेंज करो उसको। हमने जैसे वक्फ एक्ट चैलेंज किया, आप चैलेंज करो। अरे आपको लगता है चैलेंज करो ना, हमने चैलेंज किया हुआ है। इस भारत के संविधान में वक्फ कहीं लिखा ही नहीं है।
नहीं,
W A
rebate
अच्छा एक सेकंड, एक सेकंड,
Q F, W, W A Q F नाम का शब्द इस भारत के संविधान में है ही नहीं।
joint, मैं तो चुनौती दे रहा हूं आपको,
अच्छा ए, ए, अच्छा क्या क्या भारतीय एक सेकेंड क्योंकि बार बार संविधान के दायरे की बात हो रही है क्या भारतीय संविधान में वक्फ का ज़िक्र है?
डब्ल्यू ए क्यू एफ कहीं है ही नहीं है। डब्ल्यू ए क्यू एफ कहीं लिखा है? ले पकड़ लो, दिखाओ मुझे, लो
ए, ए, एक एक
अब मैं हाँ बताता हूँ, इसमें ही आर्टिकल 25 से लेकर 28 तक है।
खोलो, दिखाओ। क्या लिखा है उसमें? वक्फ लिखा हुआ है।
सुन लीजिए सुन लीजिए सुन लीजिए।
अब बोलने दीजिए दस सेकेंड।
आर्टिकल 25 से 28 तो जितना भी है उसमें रिलीजन और उनकी सुन लीजिए, नाम वक्फ हो जाने से
वक्फ लिखा हुआ कि नहीं लिखा हुआ?
अरे ये जमीन का मामला है, ये रिलीजन का मामला नहीं है, ये जमीन का मामला है।
वर्ड रुक पूरी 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 बात पूरी बात नहीं नहीं नहीं, ज़मीन का नहीं है, दान का है।
और जमीन ना ज,
नहीं, दान का मामला है। ये दान की हुई ज़मीन है, ये मुसलमानों की ज़मीन है, ये मुसलमानों की ज़मीन है, ये मुसलमानों की ज़मीन है।
तो हाँ बहुत सही, यही मैं चाह रहा था। हाँ अब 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 इन्होंने सही कहा, इन्होंने इन्होंने सही कहा, ये दान का।
और आप joint Hindu family tax rebate में बोलिए, joint Hindu family tax rebate, एक वर्ड बोल दीजिए जॉइंट हिंदू फैमिली टैक्स।
अरे सुन तो लो, इन्होंने इन्होंने सही कहा, ये वक्फ का मामला नहीं, दान का मामला है। तो दान के लिए संविधान कहता है यूनिफॉर्म चैरिटी कोड होना चाहिए, यूनिफॉर्म इंडाउमेंट
पॉइंट
हाँ ठीक है, ठीक है, से ठीक है, अब ठीक है।
कोड होना चाहिए, सबके लिए एक होना चाहिए, मजहब के आधार पर अलग अलग नहीं होना चाहिए।
आ, आप जितने भी मंदिर बोर्ड हैं, जितने भी हैं, क्या उन सबको बदलने जा, जाएँगे?
जी जी ले
दूसरी सेकंड चीज, जॉइंट है नहीं,
मजहब के आधार पर कोई ट्रिब्यूनल है भारत में?
जी एक
ट्राइब्यूनल की बात नहीं चल रही है,
मजहब के
सेकेंड एक सेकेंड एक
ट्राइब्यूनल की बात नहीं चल रही है।
आधार पर कोई ट्रिब्यूनल है क्या?
अमीश जी एक सेकंड, क्योंकि मेरा भी नाम लिया गया था,
ठीक
मजहब के आधार पर कोई ट्रिब्यूनल है ही नहीं भारत
मैं दस सेकंड, एक सेकंड भाई
मैं
में वक्फ
अश्विनी जी दस सेकंड,
जी जी शद
तो तारीफ किया
हाँ
ट्रिब्यूनल के अलावा।
ओके ओके
नहीं नहीं दस सेकंड, मैं दस सेकंड।
आपने सही बात की, मैं तारीफ की आपकी।
शादाब, अच्छी बात है, मैं शादाब जी मैं भी आपकी तारीफ ही करने वाला, सुन लीजिए दस सेकंड। देखिए शादाब जी ने एक सेंसिबल पॉइंट उठाया, पर मैं शादाब जी को अब चाहता हूँ कि नागरिक की तरह और एक मुस्लिम की तरह भी जवाब दे, क्योंकि हम दोनों मुसलमान हैं। अभी आपने बोला, सुन लीजिए पूरा सुनिए, कि ये रिलीजियस चीज़ में इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए, ये हमारी आज़ादी है, धर्म के आधार आज़ादी है हमारी संविधान में। हमारे धर्म के हिसाब से, मुस्लिम धर्म के हिसाब से शरिया कानून लागू होता है, जिसका मतलब कि अगर अमीश चोरी करते हैं तो कानून का सजा अलग है और हमारे लिए सजा अलग है, हमारे हाथ काटने की है। वहां पर धार्मिक इंटरफेरेंस करते हुए अमीश और मेरी सजा एक होनी चाहिए, यूनिफॉर्म क्रिमिनल कोड जरूर चाहिए पर यूनिफॉर्म सिविल कोड नहीं चाहिए, और वक्फ के लिए हमारा स्पेशल लॉ हो। ये दोहरे मापदंड लाते कहां से आप?
हाँ मैं बता रहा हूँ अभी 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 सुनिए, जवाब तो सुन लो शादाब।
ये दोहरे मापदंड लाते इतना ही, इसीलिए मैं कहता हूं, सुनो आखिरी लाइन तो, आखिरी लाइन तो बोलने दो।
ओके शदाब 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 शदाब
इसीलिए मैं कहता हूं इनका नाम शादाब चौहान है, पर शादाब का असर ज्यादा है, चौहान का असर जो है वो कम होते होते खत्म हो चुका है।
सुनिए, ना चौहान का असर कम है ना शादाब का असर कम है, पर लेकिन एक चीज सुन लीजिए, इन्होंने कहा कि आप चोरी में नहीं क्रिमिनल में क्यों नहीं जाते? अब अब हाँ नहीं बिल्कुल इसमें कोई
आप भी तो राम जी के वंशज है ना?
बोलो जय श्री राम।
आ, नहीं नहीं आप नहीं क्या बोलना है ये आप डिसाइड क्यों कर रहे हैं? नहीं आप ये आप भग, नहीं आप भगवान मानते हैं, आप फर्क इतना, आप भगवान मानते हैं, मैं उनको अपने परिवार का अपना पूर्वज मानता हूं।
अरे पूरी दुनिया भगवान मानती है।
तो ये नहीं नहीं, नहीं मैं नहीं मानता ना, मैं उनको परिवार का हिस्सा मानता हूं।
अरे?
नहीं नहीं अपनी अपनी आस्था है, मैं किसी का अपमान नहीं करता। इन्होंने कहा कि आप क्रिमिनल में नहीं मानते हैं, वैसे waqf board और शरिया की बात करते हैं। अभी आधा मान रहे हैं तो इतनी परेशानी है, मैं तो क्रिमिनल में मानने थे, कल को सरकार, पूरी बात पूरी बात सुन
आप सहूलियत से आधा मान रहे हैं।
ए ए
लीजिए, पूरी बात सुन लीजिए।
हाँ।
कल को अगर मोदी सरकार कानून लेकर के आती है, अरे मैं पूरी बात सुन लो, अगर मोदी सरकार कहां, बिल्कुल कहां है हलाला, है ही नहीं हलाला,
अच्छा, चार शादी बंद होनी चाहिए, हलाला बंद होना चाहिए, मुता बंद होना चाहिए,
चलिए विषय विषय हो रहा है,
हलाला कुछ होता ही नहीं है, हलाला कुछ होता ही नहीं है,
मुता बंद होना चाहिए, वीसीआर बंद होना चाहिए।
विषय अलग हो रहा है, लेकिन आखिरी आखिरी दौर है।
कुछ होता ही, जो चीज कुछ नहीं होती
आखिरी दौर है, आखिरी दौर है।
हर रोज बंद होना चाहिए।
मृत्युंजय तिवारी, महाराष्ट्र में क्या होने वाला है?
महाराष्ट्र में bjp का एनडीए गठबंधन का सुपड़ा साफ होने वाला है।
साफ़। किसका?
महाराष्ट्र से बी
इंडिया गठबंधन कह रहे हैं।
नहीं, एक सेकेंड, सी क्यों?
बीजे बीजे bjp का खेल खत्म महाराष्ट्र में, इसलिए कि bjp का जो डिजाइन है वो महाराष्ट्र में आपस में ही दोनों लड़ रहे हैं, सब एनडीए में जो शामिल दल हैं, और ये जो धर्म के नाम पर ही खेती कर रहे हैं राजनीति की।
अच्छा, और इंडिया अलायंस में सब कुछ ठीक है?
जी, इंडिया तो जीतेगा, महाराष्ट्र जीतेगा और झारखंड भी जीतेगा।
इंडिया अलायंस में सब कुछ ठीक है? अच्छा, अच्छा, और अच्छा, एक, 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 बिल्कुल झारखंड भी जीतेगा, आपकी, आपको शुभकामनाएं उसके लिए। मैं प्रश्न, प्रश्न पूछ रहा हूं, आपका सीएम कैंडिडेट कौन है महाराष्ट्र में इंडिया अलायंस का?
हमारा सीएम कैंडिडेट, हमारा सीएम कैंडिडेट जो भी होगा इंडिया गठबंधन के सभी दल मिलकर के तय कर लेंगे,
उद्धव ठाकरे? नहीं, पर उद्धव
तय कर लेंगे।
वहाँ कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं है।
ठाकरे ने खुद ही तय कर लिया कि वो कैंडिडेट है।
लेकिन
नहीं नहीं, देखिए, चुनाव में जो भी जीते हारे, लेकिन एक जो बुरी बात हो रही है उस मुल्क के अंदर, जो बहराइच में आप सबने देखा किस तरीके से धार्मिक जुलूसों को लेकर के दो समुदाय आपस में भिड़ रहे हैं, फिर वो उतरौला, बलरामपुर, श्रावस्ती, हर जगह पे यात्राएं निकल रही हैं, गिरिराज सिंह भी कूद पड़े।
बताइए विवेक जी,
तो
जिन्होंने गोली मारी उनको फांसी होनी चाहिए कि नहीं?
जिन्होंने उस बच्चे को उकसा करके छत पे चढ़ाया उनको गोली मारो।
और जिन्होंने गोली मारा,
वो कौन लोग थे?
उनको गोली क्यों
जिन्होंने गोली मारा,
वो कौन यात्रा चला रहे थे?
मारो?
उस छोटे से बच्चे को भड़का करके, एक्साइट करके, इंस्टिगेट करके किसी के घर में
जिन्होंने गोली मारा उनको फांसी नहीं होनी चाहिए।
ये क्या बोले जा रहे हैं?
घुसा देना, ये यही चीज होती है ना।
एक सेकंड, एक वैसे मैं, मैं मैं हाँ दस सेकंड में मैं व्यक्तिगत रूप से विवेक जी मेरे अच्छे मित्र हैं, ये मैं बता दूं आपको, मैं बहुत सम्मान करता हूँ क्योंकि ये असलियत में उदारवादी प्रोग्रेसिव है, जिसको बोलते हैं लिबरल प्रोग्रेसिव।
ठीक है, ठीक है, ओके। शहजाद, आखिरी दौर है, आखिरी राउंड है।
लिबरल प्रोग्रेसिव वो कहता है कि चाहे आप जितना भी किसी को उकसाओ, reaction should not be violence. आज यहां पर क्या बोले, डीजे म्यूजिक बजा दिया, मस्जिद के सामने यात्रा निकल गई, तो उसका मतलब गोली, गुस्ताखे मस्जिद की एक ही सजा गोली से उड़ा दो, गुस्ताखे डीजे का एक ही सजा गोली से उड़ा दो, गुस्ताखे हरा झंडा हटाने का एक ही सजा गोली से हटा दो।
अरे बाबा, वो सिर्फ बोलने का एक तरीका था।
और महाराष्ट्र का सवाल क्योंकि आपने पूछा है, ये होने वाला है जलेबी बाई,
क्या है ये मृत्युंजय जी बगल में क्या है ये?
टे, टेब, टेब, टेबलेट रख के बोलिए, अरे जिलेबी इनको खिलाएंगे, इनको जिलेबी खिलाएंगे, आपको जिलेबी खिलाएंगे।
जलेबी आई। अब जलेबी से तो समझ गए होंगे, हरियाणा में यही बोलते थे, हरियाणा में चिल्ला चिल्ला के। अच्छा, इनके दामाद जी हरियाणा में हार गए, दामाद जी हरियाणा में हार गए,
चलिए, अभी आप दोनों से निवेदन
नहीं नहीं, इनको,
आरजेडी के
है, हमारे
इनको पार्टी
दामाद हरियाणा में हार गए।
यहाँ युवा मित्रों को जलेबी खिलाइए, इन्हें भी जलेबी खिलाइए, खुद भी जलेबी खाइए, जनता की जलेबी मत बनाइए।
फंड के साथ जिलेबी।
यही आपको सीखना चाहिए और यही आगे सिखाना चाहिए। तो फिलहाल CNBC Awaaz के टक्कर के आज के एडिशन में इतना ही। उम्मीद है आपको कार्यक्रम जरूर जरूर पसंद आया होगा। नमस्कार, good night, have a great great weekend.